साथियों, आईए संख्याओं के संसार में एक बार फिर प्रवेश करें पहले ऐसे कुछ वर्गों को प्रियोग कर गिंती की संख्याओं बनाएं यहां हैं अनेक वर्ग जिन में अंख लिखे हुए हैं हम प्रतेक वर्ग में से एक अंख चुनेंगे चाहे एक पूर्ण संख्या, एक दो वैतीन, अथवा शुने प्रतेक इस नम्ब में से एक एक अंख चुनकर उनके मानों को जोड़ेंगे और हमें मिल जाएगी एक गिंती की संख्या, वास्तों में हमारी संख्याओं की इसी प्रकार रचना की गई है और यहां हैं चार्ट जिन में उंग्लियों द्वारा गिनना दिखाया गया है और अब यह एक नई विधी उंग्लियों द्वारा गिनने की जिसमें शुन्य की धारना को आधार मनाते हैं आओ जरा देखें बाएं हाथ को लेते हैं और इसकी हतेली को मानते हैं संख्या आधार यानी शुन्य की गिनने के लिए हम उंग्ली उठाने के बजाए अब एक एक उंग्ली बंद करते जाएं एक दो तीन चार पांच है एक विशे संख्या तो यह हुआ पांच छे साथ आठ नौ यानी इस तरह हमने शुन्य से नौ तक गिनने के एक योजना बना डाली उंग्लियों का प्रियोक्तिप्स बस इतना ही नहीं आई आगे बढ़ें दूसरे हाथ की हतेली को आधार मानते हुए फिर गिने 10, 20, 30, 40, 50 फिर एक विशे संख्या है 60, 70, 80, 90 क्या हम इस प्रकार चलते रहें क्यों नहीं फिर पहले हाथ को लेते हैं और शुरू करते हैं हतेली आधार संख्या चुम्हें 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 वे 900 इसी क्रम में चलते रहकर हम बड़ी और बड़ी संख्या गिन सकते हैं दिखा सकते हैं और अब यहां है एक और विधी इस चार्ट में बने वर्गों को प्रियोग कर इन वर्गों के भीतर वृत्य भी बने हुए हैं और किनारों पर लिखा है इकाईयां, दहाईयां, सैंक्डे, हजार, दस हजार, ऐसा चारों किनारों पर लिखा गया है इकाईयां, दहाईयां, सैंक्डे, हजार आदी आई ये इस चार्ट को प्रियोग कर कुछ संख्याय दिखाते हैं समझें कैसे, इसके लिए बिंडियों का प्रियोग करते हैं, बिंडियों में रंग भर देते हैं फिर हम एक बच्चे से पूछते हैं, कि वे दर्शाई गई संख्या को पढ़कर बताएं दर्शाई गई संख्या को बच्चा पढ़कर बताएंगा जो भी संख्या आप बिंडियों में रंग भर कर दिखाएंगे बच्चा उसे इस्थानी अमान पध्धती का उप्योग कर पढ़ेगा इसी चार्ट में आप एक दशमलव बिंडू की स्थिती अंकित कर दशमलव भिन्नो को भी दिखा सकते हैं इस चार्ट में हमने इसे यहां पर दिखाया है और बच्चे को आप इसका संकेत भी दे सकते हैं और समझा सकते हैं दशमलव संख्या पद्धती की रचना आए उस चार्ट पर फिर ध्यान दे जिसमें हमने संख्याएं प्रदर्शित की इसमें मज़ेदार बात यह है कि पहले आप संख्या को एक स्थिती में पढ़ें इस तर है इस परकार आप पढ़ सकेंगे जैसा पहले देखा भी था संख्या 8,734 जो पहली पंक्ती में लिखी गई है दूसरी पंक्ती में है 89,530 तीसरी पंक्ती में है 41,92 और चौथी पंक्ती में है 62,651 आईए अब इसे जरा घुमा दे और फिर संख्याएं पढ़ें पहली पंक्ती में पढ़ा जाएगा 6,478 दूसरी पंक्ती में 2,197 तीसरी पंक्ती में 6,053 तीसरी पंक्ती में चौथी पंक्ती में यह बना 5,910 और पंचवी पंक्ती में 1,234 अब इसे फिर घुमा दे तब हम पढ़ेंगे यह संख्याएं जो यहां किनारे पर लिखी हुई भी हैं यह हैं 15,626 29,014 31,597 तथा 40,378 इसे एक बार फिर घुमा कर चौथी स्थिटी में भी संख्याएं पढ़ी जा सकती हैं अब संख्याएं बनती हैं 4,321, 1,95, 3,506, 7,912 तथा 8,748 यह सब करने से हमारा क्या तात पर यह है वास्तों में यही है स्थानी अमान पध्धती प्रतेक अंक का एक विशेस स्थान पर एक निश्चित मा जो बदल जाता है स्थान बदलने पर यानि स्थानी अमान पध्धती का महत जो हम गिंती लिखने में प्रयोग करते हैं यह है एक चार्ट जिसमें सभी खाने खाली हैं empty charts and use some form of इन खानों में चले टिक्कियां या इमली के बीज विभी में स्थानों पर रखकर संख्याय आस्थम तो प्लेस बनाई तथा उने पढ़ा जा सकता है and ask the child to read the numbers. इस विधी द्वारा छोटे बालक अथ्वा विद्यार्थी शंख्याय लिखने की इस्थानिय माल पद्धती और संख्या धारना का गूल ज्यान प्राप्त कर सकते हैं and gain depth to the understanding of the number concept. संख्याय का मूर्थ ज्यान गनित में एक महत पून स्थान रखता है in mathematics. गनित में जोड, घटा, गुना, भाल, आदि सभी संख्यायों को करने के लिए संख्या ग्यान की आवश्यक्ता होती है. इतना ही नहीं संख्या पद्धिती की रचना ही स्वयम में एक गनित कार्यकरम है.